नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ Veg Soya Chunks Biryani, यानी कि सोयाबीन से बनी हुई बिरयानी खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है। और बिरयानी किसको नहीं पसंद है, सबको पसंद आती है, पर हम सबको ऐसा लगता है कि बहुत ही डिफ़िकल्ट होगी, कैसे बनेगी। पर आज मैंने स्टेप बाय स्टेप ये बिरयानी बनाई है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए बनाते हैं। Veg Soya Chunks Biryani बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने ले ली है सोया चंक्स यानी कि सोयाबीन। अब यहाँ पे हमने ये सोयाबीन 100 ग्राम ली है, आप देख सकते हैं ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। सबसे पहले हम देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। तो ये हमारा पहला इंग्रेडिएंट था। दूसरे यहाँ पे हमने ले लिया है बासमती चावल यानी कि राइस ले लिए हैं, ये हमने 200 ग्राम लिए हैं। तो देखिए ये बासमती राइस है, ये हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट भी हो गया। अब हमने थर्ड इंग्रेडिएंट लिया है, ये बड़े 3 प्याज को हमने लंबा लंबा कट कर लिया है इस तरह से। फिर यहाँ पे हमने 2 हरी मिर्च और एक शिमला मिर्च को कट कर लिया है। और यहाँ पे हमने ले लिया है 3 आलू, उसको हमने इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। इस तरह से आपको भी बड़े-बड़े टुकड़ों में से कट करना है। फिर यहाँ पे हमने ले लिया है 2 बड़े चम्मच घी, हम दम पे लगाएंगे बिरयानी को तब हमें ये चाहिए। फिर यहाँ पे हमने ले लिया आधी कटोरी दही। हमने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जैसे कि लिए है काली मिर्च, जीरा, लौंग, चक्रफूल, दालचीनी और तेज़पत्ता। तो देखिए यहाँ पे हमने ये सारे खड़े मसाले। अब जो नॉर्मल मसाले उसमें हमने लिए हैं बिरयानी मसाला, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नेक्स्ट हमने लिया है स्वाद अनुसार नमक। सारे मसाले हो गए। अब यहाँ पे हमने ले लिया है कसूरी मेथी। पेस्ट में हमने लिया है अदरक लहसुन की पेस्ट और हरी मिर्ची की पेस्ट। ये दोनों पेस्ट लिए, इससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों बढ़िया आता है। फिर यहाँ पे हमने ले लिया है पुदीना के पत्ते। अच्छे से यहाँ पे हमने पुदीना को धो लिया था और ले लिए हैं। एक नींबू का रस और लास्ट इंग्रेडिएंट हरा धनिया। तो चलिए बिरयानी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस तरह का एक बर्तन ले लेंगे, उसमें डालेंगे पानी। हम सबसे पहले सोयाबीन को भिगोएंगे। तो यहाँ पे हमने सोयाबीन ले लिया है, इसे पानी में डालेंगे।
और अच्छे से इस तरह से दबा अंदर अंदर तक इसे भिगोएँगे। दस मिनट तक आपको इसे भिगोना है। थोड़ा इस तरह से अंदर अंदर पानी में दबा दीजिए। तो वहाँ पे सोयाबीन हो रही है। अब दूसरा बाउल ले लिया है, उसमें हम चावल को भी डाल देंगे और इसे भी भिगो देंगे। तो यहाँ पे हमने बासमती चावल डाल दिए है। पानी डालकर इसे सबसे पहले दो से तीन पानी से धोएँगे। तो सबसे पहले ये एक पानी है, चावल को अच्छे से इस तरह से मसल देना है। तो ये पानी को हम निकालेंगे और इसके अंदर डाल देंगे दूसरा पानी। इसी तरह से हम तीन पानी से इसे अच्छे से धो लेंगे और इसे आधे घंटे तक हम भिगो के रखेंगे। बासमती चावल को आपको आधे घंटे तक भिगोना है और सोयाबीन को आपको दस मिनट तक। तो यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं हमारी सोयाबीन, ये बिक चुकी है। अब क्या करना है, इस तरह से उठाना है और हाथ की मदद से इसका जो पानी है वो पूरा निकाल देना है। थोड़ा भी आपको नहीं रखना है, पूरा इस तरह से पानी निकाल देना है। आप देख सकते हैं, निकालने के बाद इसे एक और बाउल में डाल देना है। अब हम करेंगे मैरिनेट सोयाबीन और सारी सब्जियों को। तो सबसे पहले सोयाबीन का अच्छे से हाथ की मदद से मुट्ठी बंद में पानी निकाल दीजिए और इसे एक और बाउल में डाल दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सारी सोयाबीन को इस तरह से कर दिया है। आपको 10 मिनट ही भिगो के रखनी है सोयाबीन। अब इसके अंदर डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची के पेस्ट, फिर डालेंगे आलू के टुकड़े। आपको आलू इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करना है। फिर डालेंगे शिमला मिर्च और हरी मिर्च। तो देखिए यहाँ पे दोनों डाल दिए। अब डालेंगे पुदीना पत्ता। पुदीना से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। पुदीना डालने के बाद डालेंगे एक नींबू का रस, कसूरी मेथी। तो देखिए कसूरी मेथी हमने डाल दी है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे आधी कटोरी दही। यहाँ पे हमने दही भी ऐड कर दिया। अब मसालों में हम ऐड कर रहे हैं धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। तो देखिए सारा हमने मसाले भी ऐड कर दिए हैं। अब इसके अंदर ऐड करेंगे हरा धनिया। धनिया ऐड करने के बाद इसमें डालेंगे बिरयानी मसाला। भाई बिरयानी बना रहे तो उसका मसाला तो पहले ही चाहिए। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा ये मैरिनेट अच्छे से तैयार हो रहा है। इसको सबको आपको मिक्स करना है ताकि सारे मसाले हैं वो सब्जी और सोयाबीन के अंदर मिल जाए। तो देखिए इस तरह से मिक्स करते जाना है और इसे आधे घंटे तक आपको रख देना है साइड में। तो ये अच्छे से एकदम मैरिनेट हो जाएगा बढ़िया तरीके से। तो देखिए आप देख सकते हैं सारे जो मसाले हैं, जो दही है, सब मिल चुका है और कुछ इस तरह से हमारा तैयार हो चुका है। अब इसे हम रख देंगे साइड में, आधे घंटे तक आपको रखना है इसे। तो देखिए इस तरह से रखेंगे। अब हम बनाएंगे चावल। तो सबसे पहले इस तरह से ले लीजिए कढ़ाई और इसमें डाल दीजिए पानी।
तो देखिए हमने पानी डाल दिया है, अब इसे हम कर देंगे थोड़ा सा गरम। तो देखिए यहाँ पे ये गरम कर देना है आपको, चावल बनाने हैं हमें। तो ये पानी गरम हो चुका है, अब इसमें हम डाल देंगे बासमती चावल। आप यहाँ पे हमने बासमती चावल यूज़ किए हैं, आप अपने हिसाब से कोई भी चावल यूज़ कर सकते हैं। चावल डालने के बाद इसे हल्के हाथ से इस तरह से मिक्स करेंगे और आपको इसे 80% ही पकाना है, यानी कि 80% ही इसे आपको कुक करना है, ज़्यादा पूरा आपको कुक नहीं करना है, सिर्फ 80% आपको इसे कुक करना है। तो इसे इस तरह से हल्के हाथ से मिक्स कीजिए ताकि चावल जो है वो टूट ना जाए। तो आपको यहाँ पे सिर्फ इसे 80% ही पकाना है। तो देखिए यहाँ पे हमारे 80% ये कुक हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब मैं आपको एक चावल को तोड़कर भी दिखा देती हूँ। तो देखिए इस तरह से हम तोड़ेंगे तो ये अंदर से कच्चा लगेगा, पर हम इसे दम पर रखेंगे तो ये पक जाएगा, इसलिए आपको इसे 80% ही कुक करना है। अब ले लेंगे एक प्लेट, उस पर बिछा देंगे एक कॉटन का कपड़ा। तो देखिए कॉटन का कपड़ा इस तरह से बिछा देना है। इस पे हम रख देंगे जो हमने ये चावल पकाए थे 80%, वो इस पर रख देंगे। तो देखिए इस तरह से आपको लेना है, उसका जो पानी है वो आपको उस, इसे छान देना है पानी को, और ये चावल इस तरह से रख दे जाने हैं। तो आपको ध्यान रखना है, इसे आपको पूरा नहीं पकाना है, सिर्फ 80% ही इसे आपको कुक करना है, क्योंकि हम दम पे रखेंगे तो भी ये पकते, अगर हम इसे पूरा पका देते हो तो फिर जब हम दम पे रखेंगे तो टूट सकते हैं। अब इस चावल को थोड़ा-थोड़ा फैला दीजिए और इसे साइड में रख दीजिए। तो चलिए अब हम बनाते हैं बिरयानी। सबसे पहले इस तरह से मोटे तले का बर्तन ले लीजिए, उसमें डाल दीजिए कुकिंग ऑयल। अब ये थोड़ा सा तेल गर्म हो चुका है, इसमें डाल देंगे प्याज। इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में हमने कट किया था वो डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और फ्राई करेंगे। इसे क्रिस्पी होने तक हमें फ्राई करना है। ब्राउन, जैसे इसका ब्राउन कलर आ जाए ना तब तक इसे हम फ्राई करना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मिलाते जाना है और इसे फ्राई करते जाना है। आँच आपको बढ़ाकर ही रखनी है, धीमी धीमी कुछ भी नहीं करनी है। जो जैसे ही थोड़ी देर हो जाएगी तो आप देख सकते हैं ये प्याज जो है बढ़िया तरीके से ब्राउन हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से क्रिस्पी क्रिस्पी हो चुका है। अब इसे हम निकाल देंगे। तो देखिए हम आपको आगे से भी दिखा देते हैं, पूरा एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी ये प्याज हो चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे। तो ये हमारा बिरयानी के लिए ये बेरेस्ता तैयार है। आप देख सकते हैं जैसे ये प्याज को फ्राई करते हैं तो इसे बेरेस्ता कहा जाता है। तो हमारा जो ये बिरयानी के लिए बेरेस्ता है वो तैयार हो चुका है। अब ये जो एक्स्ट्रा का ऑयल है हम निकाल देंगे। इसके अंदर ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद हम खड़े मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले डाल देंगे चक्कर फूल, फिर डालेंगे तेज पत्ता, फिर डालेंगे लौंग और फिर डालेंगे काली मिर्ची।
काली मिर्ची डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दालचीनी। तो देखिए दालचीनी डालने के बाद यहाँ पे हमने सारे खड़े मसाले डाल दिए हैं। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे प्याज। इस तरह से लंबे टुकड़ों में कट किया हुआ प्याज ऐड करना है और इन सबको अच्छे से मिलाते आपको भून लेना है। तो इस तरह से मिक्स करते जाइए और इसे भूनते जाइए। बहुत ही बढ़िया सी ये खड़े मसाले की खुशबू आना शुरू हो चुकी है, आप देख सकते हैं। इसे आपको लाइट पिंक होने तक भूनना है। तो आप देख सकते हैं ये सिर्फ लाइट पिंक होने तक भुन चुका है। अब जो हमने सोयाबीन इन सब का मैरिनेट बनाया था वो इसमें डाल देंगे। तो देखिए आपको ये सारा डाल देना है। डालने के बाद इसके अंदर ऐड करना है लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर ऐड करने के बाद इसके अंदर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक हम इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि जब हम चावल पका रहे थे तब हमने बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था। अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा बिरयानी मसाला। हमने मैरिनेशन में सारे मसाले डाले हैं, पर हमने चावल पकाते वक्त उसमें नमक नहीं डाला था, इसलिए हमने और नमक ऐड किया है और लाल मिर्च पाउडर और बिरयानी मसाला हमने थोड़ा सा फिर से ऐड किया है। अब इन सबको अच्छे से चलाते जाएंगे और इसे पाँच से छः मिनट तक और पकाएंगे। तो देखिए इस तरह से चलाते जाना है और इन सबको पकाते जाना है। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आना शुरू हो गई क्योंकि ये इसमें हमने दही सब मसाले ऐड किए हैं। जैसे आप इसे पकाएंगे बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आना शुरू हो जाएगी। सारे खड़े मसाले भी हैं इसमें। तो देखिए ये जैसे ये पक जाए तो इसके अंदर ऐड करना है बिल्कुल थोड़ा सा पानी, क्योंकि हमने इसमें कच्चे आलू डाले हैं तो वो पकने चाहिए, इसलिए इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और इसे फिर से थोड़ा सा मिला देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने मिक्स कर दिया है। अब जो हमने चावल बनाए थे ना वो इस तरह से इसके ऊपर रख देने हैं आपको। इस तरह से सारे चावल रख देने हैं आपको। बिरयानी ये सोया चंक्स वेज बिरयानी बनाते वक्त इतना ही ध्यान रखना है कि आपको चावल सिर्फ 80% ही कुक करने हैं और जो हम मैरिनेट ये है इसको आपको सारे मसाले डालने हैं अच्छे से और उसके बाद भी आपको मसाले इसमें डालने हैं जैसे कि हमने डाले। तो यहाँ पे देखिए हमने चावल डाल दिए हैं। अब इसके ऊपर डाल देंगे ये प्याज जो हमने फ्राई किया था। प्याज डालने के बाद इसके ऊपर डालेंगे पुदीना पत्ता। तो देखिए पुदीना पत्ता हमने फिर से डाल दिया है। अब इसके ऊपर डालेंगे हरा धनिया। तो देखिए हरा धनिया भी हमने डाल दिया है। इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा बिरयानी और मसाला।
क्योंकि हम अभी हम घी भी डालेंगे तो बिरयानी मसाला से बहुत ही बढ़िया सा एक टेस्ट आ जाएगा। दम पर हम इसे रखने वाले हैं। अब इसके ऊपर डाल देंगे घी। सारे में इस तरह से आपको डालते जाना है पूरा अच्छे से। अब आँच को आपको कर देना है धीमी बिल्कुल। सारा ये हमने बराबर से कर दिया, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है दिखने में, खूबसूरत सा। और इसकी जो खुशबू है ना बहुत ही बढ़िया आ रही है। आँच को आपको धीमी कर देना है और इस तरह का एक ढक्कन लगा के इसे आपको 10 से 15 मिनट तक दम पे रखना है। धीमी आंच पर ही आपको इसे दम पर रखना है। तो यहाँ पे देखिए 10 से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इस तरह से हम ढक्कन हटाएंगे। एक कपड़ा ले लीजिए और इसे ढक्कन हटा दीजिए क्योंकि बहुत ही गर्म है हमारा ढक्कन। आप देख सकते हैं, वाह जी वाह, हमारी दम पर बहुत ही बढ़िया सी ये बिरयानी आ चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी लग रही है दिखने में। अब गैस को कर देंगे हम बंद। आपको ध्यान रखना है, आपको धीमी आंच पर इसे दम पर रखना है। और इस तरह से एक करछे की मदद से उठाएंगे। वाह जी वाह, एकदम धुएंदार मसालेदार हमारी सोया चंक्स वेज बिरयानी तैयार है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे। आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया तरीके से सारी जो ये हमने सोयाबीन, आलू और चावल, तो बासमती चावल है तो बहुत ही बढ़िया लग रही है हमारी बिरयानी। सारे खड़े मसाले की खुशबू जो आ रही है ना, वाह जी वाह। अब बिरयानी को हम इस तरह से एक प्लेट में डाल देंगे। आप देख सकते हैं कितनी आसान तरीके से मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप ये बताई है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही खाने में बढ़िया लगती है। और वैसे भी जो ये सोयाबीन है हमारी बॉडी के लिए एकदम हेल्दी है और इससे प्रोटीन भी आता है। तो आप इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। घर पे पड़े इंग्रेडिएंट्स से ही सारे ये बन गई, एकदम जैसे हम शादियों में खाते हैं ना वैसी बिरयानी आज मैंने बनाई है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप जैसे ही बनाए तो आप अपने जो मोमेंट्स है, जो अनुभव है मेरे साथ कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे भी अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.